Hello friends, this is Rajya Sharma इस वीडियो में बात करेंगे कि कोडेट्स में किस टाइप का development पाए जाता है indirect development, direct development या दोनों टाइप का development पाए जाता है ठीक है? वीडियो स्टाट करने से पेले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो क्लिक्स चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबा दे ताकि आपको मेरी वीडियो के नए नोटिफिकेशन मिलते रहे ठीक है? स्टाट करते हैं कोडेटा जो है, कोडेटा के यो कुछ मेंबर हैं यूरो कोडेटा, सिफेलो कोडेटा, साइकलोस्टोमेटा, कोंडेशिक, ओस्टेशिक, एमफिवियं, रिप्ताइल, एयूज, मैबल्स ठीक है, हमें देखना है इनमें किस चार्प के डिवल्पमेंट पाए जाता है तो दो ट्रिक्स बनाईए मैंने पहली ट्रिक है, वो इंडारेक्ट डिवल्पमेंट के लिए पहली ट्रिक है, लिए, पहली ट्रिक है उसमें कि वो बताया मैंने एमफिवियन, यूरोप से आया, क्या हुलाए एक एम्फिवियन मत ब àsलो मैं यहो यूरोप से आया है, यह फिर हम एसे कहल लो, अमन माँ d, यह खरो Car करती है MPVN यूरोप से आया या Amun यूरोप से आया इस तरह से याद करेंगे जो आयम है वो ऑन को बतायगा यूरोप में E-silence कर दो और यू आर वो यूरोकोड़ेटा को बताएगा से सीई जो है सिफिलोकोड़ेट को बताएगा और आया जो है कुछ नहीं बताएगा तो यहां बिखना है MP1 यूरोप से आया या अमन यूरोप से आया indirect development के साथ मतलब indirect development शो करेगा तो ट्रीप 2 क्या है डारिक development लिए इसमें क्या देखेंगे कि जिसे की स्कूल है उसमें इस्पोर्ट चल रहे होते हैं ठीक है और वाँ पर साइकलिंग जो है साइकल की रेस चल रहे होते हैं तो में क्या होता है कि में पूछती है और कौन साइकल चलाएगा पूछ रही है कि ओर कौन साइकल चलाएगा तो जो रहे हैं राम आवतार मैरे और कौन साइकल चलाएगहा और जो इसमें वो क्या बता रहा है उसका को में गब अधिकर चलाएगा तर् से बनावली नीचे ओ गण को बताएगा ने घ्रिक हो गई अब देख कि आपको क्या करूना है यह तो ट्रिक कुर लो याद कर लो अगर आपने ट्रिक वन याद कर ली थो आप दूसरे आपको जाएगे तो दूसरे के बचे आपके लेगे अगर आपने डायरेट क्यार किये तो फिर इनके अलावा जो बचे हैं वो इंडारेक्ट क्यों होजाईगे यहां बोिवाली डाया जन नहीं याद रटना बोट वाली डायरेट्स में नहीं मिलेगी बोद वाली कंडिशन पूरल पस का थी अमर तो आपको कोई सा भी एक यादर लोग दूसरा खुद एंडस्टूड होगा कि क्या होने वाला है तो यह आपकी ट्रिक पूरी हो गई है एक छोटी से बात करें थी आपसे कि जो मेरी पिछली वीडियो थी कि development in non-coded वहां पर कुछ लोग को थोड़ा confusion हो रहा है कि मैंने हमा लिखा था कि डाइरेक्ट डाइवलोप्मेंट absent होता है non-coded में देखो उसका मतलब ये था कि कोई भी ऐसा phylum नहीं है non-coded में जिसमें बस और बस direct development पाई जाता है हाँ ये जरूर है कि कुछ ऐसे phylum है अमर अकबर एंथिनी जिनमें indirect development के साथ direct development भी होता है अकेला specifically direct development नहीं पाई रहा है नहीं होता है specifically direct development कोई भी फाईलम में non-coded में नहीं है इसलिए मैंने वाँ लिखाता ठीक है तो आप confused नहीं हो अमर अकबर एंथिनी मिंस एनिलिडा आर्थरोड़ा एसकल वेंथिस इनमें दोनों टाइप के development होते हैं ठीक है कोई direct भी और indirect भी लेकिन non-coded में कोई भी ऐसा फाईलम नहीं था जिसमें specifically direct development हो इसलिए मैंने वाँ लिखा था तो आप confused नहीं हो ठीक है यह दोनों हो गई ट्रिक आपकी खतम हो गई अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर दे मेरा चैनल थेंक यू